Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा सेतिया। हमारा चैप्टर हमने स्टार्ट किया हुआ है GST वाला। इसमें जो हम आज टॉपिक करेंगे सब्सिडरी बुक्स, जो आपकी परचेज बुक सेल बुक होती है, उसमें हम जब आप कुछ आप क्रेडिट में परचेज करते हो या सेल करते हो, उसमें भी जब आईजीएसटी लगता है तो वो कैसे लगता है, आज हम वही करेंगे। मैं क्वेश्चन रीड कर रही हूँ, स्क्रीन पर देखिए। Record the following transactions in purchase book. हमें कौन सी बुक बनानी है? Purchase book. Messrs Banerjee brothers Kolkata, कहाँ पर रहता है वो? कोल। जब भी आपको देखो GST लगाना होता है ना, हमेशा ध्यान रखा करो, अगर आपको किसी सिटी का नाम दिया, जैसे कोलकाता दिया, तो कोलकाता में ही आपको क्या करना है, आपको उसी स्टेट के अंदर अगर आप लगाओगे तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। अगर आप दूसरे किसी स्टेट से, जैसे दिल्ली है या फिर आपका हरियाणा है, पंजाब है, किसी दूसरे स्टेट से अगर आप परचेज या सेल करते हो तो आईजीएसटी लगता है। West Bengal and pass the journal entry. Journal entry भी आपको करनी है। नीचे आपको सारी आपको इक्वेशंस दी हैं, अप्रैल मंथ की है, बनानी है। अप्रैल वन में बोला है purchase goods from Joshi Bros Kolkata on credit vide, invoice number आपको गिवन है टू वन जीरो। टेन फिलिप्स ट्यूबलाइट्स खरीदी है आपने at the rate of two hundred each और plus C G S T S G S T six percent each. Fifty bulbs खरीदे हैं हंड्रेड परसेंट ई hundred each plus C G S T S G S T six percent each, trade discount ten percent. Next April ten में आपने purchase goods from Rajesh electrical stores Delhi, vide invoice number eighteen, heaters and Crompton fan दिए हैं, जितने का खरीदा है आपने बोर्ड पे नोट डाउन किया है और इसमें आपको लिखा भी है देखो प्लस आईजीएसटी। अगर ये नहीं भी लिखता तो भी हमें आईजीएसटी ही लगाना था। अप्रैल सिक्सटीन में आपने खरीदा है purchase goods from Supreme electric store Delhi, vide number invoice number one twenty five, five dozen Philips bulbs, twenty five power plugs, trade discount ten percent and freight charges hundred. अब देखो हमें सबसे पहले क्या है कि परचेज बुक बनानी है। इसमें हमने सारे कॉलम बनाए हैं। सबसे पहले जब सब्सिडरी बुक्स आती है ना तो और उसके अंदर GST आता है, तो हमें क्या करना होता है, सबसे पहले डेट, पर्टिकुलर इनवॉइस नंबर का कॉलम होता है। अगर आपको नंबर दिया है तो ही आपको डालना है, नहीं दिया तो उसको ऐसे ब्लैंक छोड़ देना। लेजर फोलियो का इसमें कोई यूज नहीं होता। डिटेल का मतलब क्या होता है कि किसी, जैसे आपको थ्री पर्सन्स के नेम दे रहा है, आपने कुछ खरीदने गए, परचेज करने गए, तो एक सबसे पहले जब परचेज बुक है तो सेम टाइप की चीजें आएंगी। मतलब जैसे अपने इलेक्ट्रिकल का सामान है तो इलेक्ट्रिक सामान ही आएगा, ऐसे नहीं कि आप उसके अंदर फर्नीचर डाल दो या कंप्यूटर डाल दो, ऐसी चीज नहीं आएगी, ठीक है, सबसे पहली बात। दूसरी चीज कि इसमें कैश वाली एंट्री भी नहीं आएगी, सारी क्रेडिट ट्रांजैक्शंस आएंगी। डिटेल का मतलब होता है जिस आप शॉप पे गए, आपने उससे क्या-क्या खरीदा, उसके ऊपर आपको कितनी डिस्काउंट मिली। ट्रेड डिस्काउंट की एंट्री होती है, कैश डिस्काउंट की एंट्री नहीं होती। कैश डिस्काउंट तो हमेशा कैश पेमेंट वाले पे होती है या कैश रिसीव वाले पे, तो उसमें एंट्री भी नहीं करते हैं। डिटेल उसके ऊपर कॉस्ट का मतलब होता है कि कितना, कॉस्ट का मतलब होता है कि कितने का आपने खरीदा और उसके ऊपर आपको ट्रेड डिस्काउंट कट के जो अमाउंट आता है वो आता है। उसके बाद GST और उसके बाद कोई अगर आप एक्सपेंसेस, फ्रेट वगैरह क्या होता है, जब आप कोई चीज अपनी अपनी कन्वेंस पे नहीं, ट्रांसपोर्ट पे नहीं लेके जा सकते हो, आपको हायर करना पड़ता है, उसके ऊपर आपको जो चार्जेस देने होते हैं उसको फ्रेट चार्जेस बोलते हैं। तो अब वन बाय वन जिससे आपने खरीदा है ऊपर आप लिख देना इन द बुक्स ऑफ जो भी पर्सन का नाम था, प्रॉपर स्ट्रक्चर आपको बनाना। मैंने स्ट्रक्चर प्रॉपर बनाया लेकिन आपने ऊपर इतना स्पेस नहीं होता कि जगह ऊपर आप लिख लेना इन द बुक्स ऑफ कलम जो भी है आपका नाम गिवन होगा। सबसे पहली एंट्री आपको जोशी ब्रोस से आपने खरीदा था कोलकाता, तो आप सबसे पहले आप यहाँ पे लिखोगे, इसमें जब भी आपने परचेज बुक की तो आप यहाँ पे नाम लिखेंगे सबसे पहले जोशी, जिससे आपने खरीदी। आप जोशी ब्रदर्स की उस पे गए और कोलकाता, अप्रैल मार्च 2025 है और अप्रैल मंथ की थी और अप्रैल 1 की एंट्री। अब आपने यहाँ पे जो जो खरीदा है पहले उसकी डिटेल लिख लो। क्या खरीदा, 10 फिलिप्स ट्यूबलाइट्स खरीदी, 10 फिलिप्स, मैं यहाँ ये शॉर्ट फॉर्म थोड़ा सा लिखूंगी, बाकी आप प्रॉपर आप लिख सकते हो, बस आपको कंसेप्ट बताऊंगी कि कैलकुलेशन कैसे हुई है। 10 Philips tubelights at the rate of कितने की खरीदी है, 200 ईच। अब 200 की एक है, 200 की एक है, वैसे नॉर्मली आप परचेज सेल कर रहे हो तो कितने की आ गई, 200 की एक, और आपने कितने की खरीदी है, खरीदी है 10। उसके बाद 50 बल्ब्स खरीदे हैं, 50 क्रॉम्पटन बल्ब्स, ये कितने का एक है, 100 ईच। ट्रेड डिस्काउंट कभी कभी ना हमेशा हर किसी के साथ दिया होता है, तो हर में ऐसे नहीं, पहले आप टोटल आप देख लिया करो आपने क्या क्या सामान खरीदा है, पहले उसका टोटल निकाल लो। आपने कितने बल्ब खरीदे, 50 खरीदे, तो कितने का हो गया, 5 का। आपने दो चीजें खरीदी, पहले आपने क्या किया, एक बल्ब और एक ट्यूबलाइट दोनों खरीद लिए, उन दोनों का क्या करो, टोटल कर लो पहले, यहीं पर इसी कॉलम में आप कर लो, कितने का आ गया, 7000 का आपने इस जोशी से क्या किया, सामान खरीदा। उसके ऊपर आपको क्या मिला है, 10% ट्रेड डिस्काउंट मिला है, तो ट्रेड डिस्काउंट कट कर दो, वो कॉस्ट आ जाती है, इसमें से लेस कर दो ट्रेड डिस्काउंट कितनी, 10%, इसमें से 10% माइनस करो 700, तो कितना आ गया आप 6300, कितना आ गया 60। ये हमारी क्या होती है, कॉस्ट होती है, यहां पर डाल दो। कॉस्ट क्या होती है हमेशा, जितना आपका खरीदा आपने और जितनी आपकी ट्रेड डिस्काउंट कट गई उसको माइनस करने के बाद जो अमाउंट आ जाता है वो कॉस्ट हो जाती है। अब सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा कौन सा, परचेज के साथ हमेशा कौन सा लगता है, इनपुट वाला। कौन सा लगता है, इनपुट वाला। इन लिख रही हूं आप समझ जाना, इनपुट वाला। अब इसमें आप क्या करोगे, ऐड कर देते हैं हम सीजीएसटी और एसजीएसटी, कितना? 6%। किसके ऊपर लगाएंगे? इसके ऊपर लगाएंगे 60, क्योंकि कोई अब एक्स्ट्रा वो तो है नहीं, फ्रेट वगैरह दिया नहीं है। 6300 के ऊपर लगाओगे तो कितना आ जाएगा? 378, और ये भी 37 है। ये अब इनके कॉलम बने हुए हैं, ये सीजीएसटी है और ये एसजीएसटी है, इसमें भी लगा दो और इसमें भी लगा दो, यहाँ पर ऐसे लगा दो। इसको चाहे ऊपर ये कॉस्ट में डाला, ये आपने क्या किया सीजीएसटी, ये एसजीएसटी, आईजीएसटी, इन दो, या तो ये दो एक साथ लगते हैं या अकेला लगता है, फ्रेट चार्जेस है नहीं। अब इसका क्या कर दो, टोटल कर दो। इसका जब आप टोटल करोगे वो सारा लास्ट में चला जाएगा। क्लियर है? इसको ऐड कर दो 7056, तो यहाँ पर आ जाएगा लास्ट में इसका टोटल। मतलब आपको जब आप जोशी ब्रदर्स से खरीद के आए, आपका जो पूरा टोटल बिल बनेगा वो 7056 का बनेगा। वेरी सिंपल कि आपने पहले देखना है क्या क्या सामान खरीदा है आपने, उसका टोटल करो। अगर ट्रेड डिस्काउंट है उसमें से लेस कर दो, अगर कोई आपका फ्रेट कैरेज वगैरह उसको ऐड कर दो, उसके बाद आप GST लगा दो। अब ये हमारा टोटल हो गया एक पर्सन से, इसको कर दो बंद। अब नेक्स्ट आती है अप्रैल 10 के। अच्छा एक चीज इसमें रह गई थी, इसमें आपको इनवॉइस नंबर दिया था 210, तो बस यहाँ पे ऐसे 210 लिख दो, बाकी इसका कोई भी यूज नहीं है। नेक्स्ट लिखते हैं, नेक्स्ट किससे किया है, राजेश इलेक्ट्रिकल से, तो बस आप यहाँ पे लिख देंगे राजेश इलेक्ट्रिकल। राजेश इलेक्ट्रिकल ये कहाँ से है, दिल्ली से। तो अब जो जो खरीदा है इनसे, हीटर खरीदे हैं तो यहाँ लिख देंगे, सबसे पहले लिख दो हीटर खरीदा है और दूसरा क्रॉम्पटन्स फैन खरीदे थे। अब कितने कितने खरीदे हैं, हीटर खरीदे हैं 25 और फैन खरीदे हैं 15, 800 का एक और ये 1600 ईच है। तो बस 25 इंटू 8, ये थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे इसको, इसको ऐसे ब्लॉक बंद कर देते हैं, यहाँ पे ऐसे बंद भी कर सकते, वैसे लगाते नहीं है यहाँ पर, लेकिन इसको थोड़ा सा सेपरेट करने के लिए मैंने लगा दिया। 25 इंटू 8, 20,000 के आपने हीटर खरीदे और इसको अगर करोगे तो कितना आ जाएगा 24। तो ये टोटल आ गया आपका। आपने दो चीजें खरीदी पहले, ये दो चीजें खरीद ली, इनका आप क्या करोगे, टोटल कर लोगे। 44,000 का आपने इतने का सामान खरीदा। अब इसमें से सबसे पहले क्या करेंगे, आपको ट्रेड डिस्काउंट दिए 10%, इसमें से लेस कर दो, लेस ट्रेड डिस्काउंट 10%, तो 10% कितना आ जाएगा 4400। इसको लेस कर दो, ट्रेड डिस्काउंट क्या होती है, लेस होती है, तो क्या आ जाएगा 39,600 की आ जाएगी, कॉस्ट आ जाएगी, तो वो कॉस्ट वाले कॉलम में आएगा। यहाँ पे पहले अभी हम इसके ऊपर टैक्स लगा देते हैं। अब इसके ऊपर कितना है, आईजीएसटी है। आईजीएसटी कितना है, 12% है। इसमें भी इनवॉइस नंबर दिया था, यहाँ पे डाल देते हैं 18। तो अब इसमें ऐड कर देंगे आईजीएसटी 12%। तो इसके ऊपर आप क्या करोगे, 12% लगाओगे, 39,600 के ऊपर लगाओगे तो वो आएगा 4752। इसको आप ऐड कर दोगे, इसको आप क्या कर देंगे, ऐड। टैक्स हमेशा ऐड होता है, तो कितना आ जाएगा, 2544352। ये हमारा क्या आ गया, टोटल आ गया। ये सबसे लास्ट में जाएगा 44352। तो अब इसमें से इससे ऊपर क्या है, आईजीएसटी है, आईजीएसटी वाले कॉलम में आईजीएसटी जाएगा 4752। फ्रेट वगैरह है नहीं। उसके बाद ये कॉस्ट थी, ये कॉस्ट वाले कॉलम में जाएगा 3960, ये नहीं आएगा। ये इतने का आपने टोटल किससे खरीदा, राजेश इलेक्ट्रिकल से। इसको अब कर देंगे बंद। इतने का टोटल हमारा सेकंड वाले से हो गया। लास्ट सुप्रीम स्टोर, तो बस सुप्रीम स्टोर लिखो, सुप्रीम स्टोर। इससे भी आपने क्या क्या खरीदा है, इस पे लिखा है देखो 5 डजन। अब डजन जब होता है ना तो पर डजन ही होना चाहिए। 5 डजन बल्ब्स 100 ईच है, ईच एक बल्ब अगर 100 का है, लेकिन आपने 5 डजन खरीदे हैं, 1 डजन में कितने होते हैं, 12 पीस। तो आपको इसमें 5 इंटू हंड्रेड इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा। आपने क्या क्या खरीदा, <coughs> सबसे पहले लिखेंगे बल्ब्स, उसके बाद आपने खरीदा है आपने पावर प्लग, प्लग लिख लेते हैं, लेकिन आप प्रॉपर पूरा लिखना। प्लग खरीदे हैं, ये खरीदा है आपने 100 ईच और ये है 80 ईच। तो ये कितना, 5, कितने बल्ब खरीदे, 5, और ये कितने खरीदे, 25, बट ये ईच है। तो अब इसमें क्या करोगे, 5 इंटू हंड्रेड, इसको कैसे करेंगे, 5 इंटू हंड्रेड इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा, तो कितना आ जाएगा, 6000। इसको करेंगे तो कितना आ जाएगा, 2000। आपने इतने का सामान खरीद लिया, 6000 का आपने बल्ब खरीदे, 2000 के आपने प्लग खरीदे, तो टोटल कितना हो गया, 8000। अब ये हमारी कॉस्ट हो जाती है। जब भी आप जितना जितना सामान खरीदते हो ना, पहले उसका टोटल कर लो, उसके बाद उसमें से ट्रेड डिस्काउंट को क्या कर दो, लेस कर दो। इसमें से लेस करेंगे ट्रेड डिस्काउंट कितना, 10%। ट्रेड डिस्काउंट 10% है, इसमें से माइनस कर दो।
ये 7200 की क्या आएगी, हमारी कॉस्ट आएगी, क्योंकि जो ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद आता है ना उसको बोलते हैं कॉस्ट। अब इसको इस पॉइंट के अंदर आपका फ्रेट चार्जेस भी था, तो पहले फ्रेट जो भी आप एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्ट का देते हो ना चार्जेस, कैरेज है, फ्रेट है, कार्टेज वगैरह है, तो उसका आप उसमें, उसमें पहले प्लस कर देते हैं, तो इसमें ऐड करेंगे फ्रेट, उसके बाद आप क्या करोगे, टैक्स लगाओगे। कितना है, 100, इसको ऐड करके ये आ जाएगा 7300। अब इसमें ऐड करेंगे आईजीएसटी, कितना परसेंट है आईजीएसटी, क्यों है आईजीएसटी ये भी पता होना चाहिए। सीजीएसटी और एसजीएसटी सिर्फ फर्स्ट में लगा था क्योंकि वो कलकत्ता में, मतलब कोलकाता में की एंट्री से आई तो कोलकाता में खरीदा तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। अगर कोलकाता से बाहर खरीदेगा जैसे दिल्ली में किया तो आपका आईजीएसटी, क्योंकि ये इंट्रा हो जाता है, ठीक है, इन, तो इंटर सॉरी इंटर टैक्स हो जाता है, और जो ये वाले होते हैं वो इंट्रा होते हैं। आपको अब इसमें आईजीएसटी दिल्ली से किया है तो आपको आईजीएसटी पे करना पड़ेगा। 7300 के ऊपर कितने परसेंट आईजीएसटी लगेगा, 12%। इस पे लगा दो, कितना आ गया 876। इसका टोटल कर दो, 816 जो आएगा आपके लास्ट वाले में आएगा। अब इसमें से अलग अलग कर दो। हमने सबसे पहले क्या किया, देखो ये जो इतने का आपने खरीदा, ये खरीदा, ये खरीदा, ट्रेड डिस्काउंट लेस करने के बाद जो आता है ये वाला, ये आपकी कॉस्ट होती है, ये इसमें डाल दो 72। ये 100 रुपीज फ्रेट चार्जेस थे, फ्रेट वाले कॉलम में डाल दो 100, ये वाले 100। उसके बाद ये 876 क्या था, आईजीएसटी था, तो आईजीएसटी वाले में डाल दो, ये वाला नहीं है। तो बस अब इस सारे का क्या कर दो, इन तीनों का क्या कर देंगे हम, टोटल कर देंगे। थोड़ा सा शायद आपको ना दिख रहा हो, मैं यहीं कर देती हूँ। यहाँ पे इन सब का क्या कर दोगे, ऐसे टोटल करते जाओगे। सिर्फ इसी का कर दो, जरूरी नहीं होता कि आपको सबका ही टोटल करना है। आप इस वाले कॉलम का क्या करो, सबका ऐसे अलग-अलग कर सकते हो। ये देखो ऐसे कर दो, अब शायद आपको शो हो रहा होगा। अगर टोटल कॉस्ट है, इन सबका टोटल कर दो, ये पूरा आ जाएगा 0 0 0 0 0। लास्ट लास्ट वाले डिजिट पे टिक लगाते जाया करो, 2 प्लस 6 8 प्लस 3 11, कैरी बच्चा 1, 1 प्लस 7 8 प्लस 9 17। ये इतने की आपने इसने टोटल कॉस्ट हुई। ये वाला GST 378, ये भी 370, ये 876 और ये दोनों ऐड हो जाएंगे। 6 प्लस 2 8, 7 प्लस 5 12, 1 प्लस 7 8 प्लस 8 16, कैरी बचा 1, 1 प्लस 4 5, और ये कितना है ओनली 100। ये सारा आप टोटल कर दो। मैं इस साइड का टोटल यहाँ लिख रही हूँ, शायद आपको शो ना हो रहा हो भी सकता है। 6 प्लस 2 8, One plus one two plus three five, eight plus four twelve plus seven nineteen, one plus four five, ये five nine five eight four, ये हमारा हो गया सारा टोटल। ये हमारा सब्सिडरी बुक्स बनी। अब इन्होंने एक चीज ये भी बोली थी कि आपको जर्नल भी करना है। जर्नल बहुत इजी है, मैं आपको स्ट्रक्चर में नहीं बता रही हूँ, बुक में आप देख लेना स्ट्रक्चर, जर्नल का स्ट्रक्चर सब बच्चों को पता है। जर्नल कैसे करते हैं, बस बिल्कुल सिंपल कि आपने क्या बनाया, परचेज बुक बनाई। क्या बनाई, परचेज बुक। तो परचेज हमेशा जर्नल एंट्री में क्या होती है, डेबिट होती है। तो यहाँ पर लिख दो purchase account, purchase account debit. Purchase जहां पर होती है उसी के साथ ही आपका क्या लगता है, GST लगता है। कौन कौन से लगे हैं, सीजीएसटी भी लगा, एसजीएसटी भी लगा और आईजीएसटी भी लगा। तो इनपुट यूज होता है। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, इनपुट, इनपुट, क्योंकि तीन टैक्स लगे हैं, सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। जो जो आपके कॉलम बने हैं ना, बस वो सारे डेबिट में आ जाएंगे। Purchase debit to input CGST, to input SGST, to input IGST और फ्रेट का कॉलम, फ्रेट भी क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। फ्रेट अकाउंट डेबिट, यहाँ पे ऐसे अकाउंट लगाते जाओ। अब टू में क्या लिखेंगे, जो आपने जिस जिससे खरीदा है, जो आपने नाम लिखे, जोशी ब्रदर्स, राजेश और सुप्रीम, उनके नाम लिखते जाएंगे। टू जोशी ब्रदर्स, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख लेती हूँ, टू जोशी पूरा लिख लेना आप, टू राजेश, बस आपको बता रहे हैं कि कैसे है, और टू सुप्रीम। बस आप ये स्लैश लगा रही हूँ, इसके इधर वाला डेबिट वाला अमाउंट है और इसके इस साइड वाला क्रेडिट वाला है। तो बस अब परचेज में क्या आती है, पूरी कॉस्ट आती है, ये वाला 53,100, ये परचेज होता है। परचेज का मतलब होता है जो आपका लिस्ट प्राइस होता है उसमें से ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद वाला अमाउंट। अब उसके बाद क्या है, GST 378 से जो जो आपका टोटल है बस वो डालते जाओ, 378, 378, उसके बाद है इसका कितना है 5628 और ये 100। उसके बाद जोशी का बाद में आप टोटल डाल दो बस इनका। जोशी से कितने का टोटल है, 7056 का, 7056। इसका कितना है 44352 और इसका कितना है 8176। ये हमारी हो गई जर्नल एंट्री। जर्नल एंट्री में बिल्कुल जब परचेज बना रहे हैं तो परचेज को डेबिट कर दो, उसके बाद जो जो कॉलम बने हैं उसको भी डेबिट करो और क्रेडिट में जो आपने जिनके नाम लिखे हैं और टोटल आप डालते जाओ। नरेशन आप लिख ही लेंगे, purchase electrical goods from on credit basis. Cash वाली एंट्री जो है आपकी सब्सिडरी बुक्स में नहीं आती है।